जब केला में बेड बनाए उसी समय पेंडीमेथिलीन या फ्लूक्लोरोलिन या बासालिन नाम की दवा अगर किसान भाई 15 एमएल प्रति स्प्रेयर के हिसाब से नमी युक्त जमीन में छिड़काव करेंगे तो 60 दिवस तक के कोई भी खरपतवार अंकुरण में नहीं आएगा और प्रारंभिक अवस्था में खरपतवार नियंत्रण किसान भाई कर सकते हैं। पलवार, चाहे वो पैरा का पलवार हो जिसको हम लोग मल्चिंग कहते हैं, चाहे वो प्लास्टिक का पलवार जो 25 से 30 माइक्रॉन का सिल्वर ऑन ब्लैक, मतलब सिल्वर कलर ऊपर हो और ब्लैक कलर नीचे हो, तो नीचे कलर जब ब्लैक होता है तो ज़मीन को थोड़ा गर्मी भी पैदा करता है और खरपतवार को 100% सप्रेस कर देता है, दबा देता है। और सिल्वर कलर का लेने से चूसक जो कीट है वो रिफ्लेक्ट हो जाता है, जैसे ही सनलाइट पड़ता है तो थोड़ा सा चिकमिकाता है और चिकमिकाने के वजह से जो चूसक कीट है वो केले में नहीं आते। तो इस तरीके से कीट नियंत्रण भी है, खरपतवार नियंत्रण भी है और साथ ही खाद की भी बचत।
अम्मा जी, मैं चली स्कूल पढ़ने।
स्कूल? पर शादी के बखत तो तूने कहा था कि तू पढ़ी लिखी है।
अरे अम्मा जी, फार्म स्कूल जा रही हूँ खेती की नई नई बातें सीखने। आप भी चलो ना।
फार्म स्कूल, जहां खेतों में पैदावार बढ़ाने की हर बात किसानों को सिखाई जाती है, जैसे मिट्टी के हिसाब से सही खाद, बढ़िया बीज और जरूरत के मुताबिक कीटनाशक।
ताकि कम लागत में।
अधिक मुनाफा।
सहकारिता के बल पर विकास के लिए उठे कदम।
जन सहकार की ताकत लेकर आगे बढ़ते जाएं हम।
जन जन ने इस क्रांति में है विश्वास जगाया।
हम सब ने मिलकर विकास का परचम है फहराया।
सहकारिता है अपने विकास की पहचान। नए दौर में सहकारिता ही भारत का अभिमान।
कृषि मंत्रालय भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी।
हर जोखिम से निकल कर फसल आए, सुरक्षित हो जाए।
फसल बीमा से हर किसान अब आत्मनिर्भर हो जाए।
अब सूखा पड़े या बाढ़ आ जाए, कोई डर नहीं।
अब ओले पड़े या कीट पतंगे फसल खा जाए, कोई फिक्र नहीं।
अब कैसी भी आपदा हमारी फसल पे आ जाए, क्षति होने पर हमारे दावों का उचित भुगतान मिलता है, क्योंकि हमने लिया है प्रधानमंत्री फसल बीमा।
क्योंकि हमने लिया है प्रधानमंत्री फसल बीमा।
बुआई से फसल कटाई तक हर जोखिम का दावा, न्यूनतम प्रीमियम पर अधिकतम भुगतान का वादा।
योजना से हर साल जुड़ रहे हैं पाँच करोड़ से ज्यादा किसान। अब आपकी है बारी।
नजदीकी कृषि कार्यालय, सहकारी समिति, बैंक शाखा, अधिकृत बीमा कंपनी या जन सेवा केंद्र में स्वेच्छा से करा सकते हैं पंजीकरण।
फसल बीमा पोर्टल या फसल बीमा ऐप द्वारा भी किया जा सकता है पंजीकरण।
प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, आपकी फसलों का संपूर्ण सुरक्षा कवच। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
गांव गांव और शहर शहर में बात चली, राष्ट्रीय बागवानी मिशन की लहर चली।
आसान हुआ अब फल फूल मसाले उगाना,
नर्सरी लगाना और जैविक खेती अपनाना।
अब हुआ तकनीकी प्रशिक्षण पाना आसान।
विपणन के लिए भी है सहायता के प्रावधान।
अधिक जानकारी के लिए जिला बागवानी अधिकारी या राज्य बागवानी निदेशक से संपर्क करें। राष्ट्रीय बागवानी मिशन, जीवन संवारे, खुशियां फैलाए।
कार्यक्रम के देखइया छत्तीसगढ़ के जम्मू किसान भाई बहिनी हो, तुम्हार मन के स्वागत है। आज तो मैं यही की हूँ, अहो मन भजो मन गणपति गणराज, कुमति कलुष कटे, कुमति कलुष कटे, कुमति कलुष कटे, कुमति कलुष कटे। अहो मन भजो मन गणपति गणराज, कुमति कलुष कटे। हाँ संगवारी हो, अभी गणेश जी की कृपा जो नहीं चारों तरफ <clears throat> पूरा बरसत हवय। और जौन गणेश जी है यही धरती के परिक्रमा करके सबो देवता में पहली पूजे के जगह पारी से वही काम, यही धरती के सेवा करना, धरती पर अपन जीवन ला बिताना, घाम पानी सही के दूसर बार अन्न उपजाए के काम किसान भाई हो तू मन करत हो, तो तुहू मन ह गणेश जी के गण के बराबर हो, तुहर मन के बहुत बहुत स्वागत है। एक बात है कि किसान भाई मन में अन्न पानी के कमी तो नहीं रहा है, लेकिन जो नकदी पैसा है तेन केवल जब उन्हारी बेचते तब या सियारी बेचते तभी रहिथे, तो ओखर मन के नकदी पैसा बढ़ाए, आर्थिक स्थिति मजबूत होए और जो तुमन मुख्य खेती करत हो तेकर संग संग में घलो ऐसे काम कर सको जी मतलब तुमन ला ज़्यादा से ज़्यादा पैसा मिल सके। यही दृष्टिकोण ला रख करके Krishi Darshan के माध्यम से हमन आप मन ला नवा नवा जानकारी देवाथन संगवारी हो। आज हम आप मन ला अनार के उन्नत खेती कैसे करे जाए, फल के खेती तुमन मुख्य के साथ में घलो कर सकत हो और मुख्य खेती के रूप में घलो कर सकत संगी हो। तो अनार के खेती कैसे उन्नत ढंग से करे जाए एकरे जानकारी देवाबो संगवारी हो।
और ये अनार के खेती के विषय में तुम्हार मन में कुछ भी प्रकार के शंका होही हमार बातचीत के दौरान तो तुहू मन सीधा हमला फोन लगा करके अपन सवाल पूछ सकत हो। तुम्हार सवाल के जवाब यहाँ से हमार जो एक्सपर्ट आए हैं तिन मन दी। संगी हो, मैं तुम्हारा आज के फ़ोन नंबर बता देता हूँ। आन दिल आज के नंबर थोड़ा अलग है, zero double seven one double two eight three eight five six. Hindi में कहा तो जीरो सात सात एक दो सौ अट्ठाईस अड़तीस और छप्पन। हाँ संगी हो, ये जो नंबर तुम्हारे टीवी स्क्रीन में दिखत है तो उन्हें नंबर में तुमन फोन लगा हा तो तुम्हारे मन के सवाल के जवाब तुमन तुरते मिले संगी हो। आज हमारे बीच में विशेषज्ञ के रूप में इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय के डॉक्टर पूर्णेंद्र साहू जी जो उन वैज्ञानिक हैं फल विज्ञान वाले, ये हमारे बीच में पधारे हुए और ये मन ह इतना नवा नवा खोज घलो फल के बारे में करे हुए, तीखर जानकारी तुमन बढ़िया ध्यान से सुनिए और कॉपी पेन धर के लिखिए घलो संगवारी हो। तो साहू जी आपके बहुत बहुत स्वागत है, जय जोहार।
नमस्कार।
तो सर हम सबसे पहले हम जानना चाहबो कि आप जैसे आज के हमारे जो विषय है कि अनार की उन्नत खेती, तो उन्नत खेती काला कहते हैं, का बात है मैं विशेष है?
बहुत ही अच्छा ये प्रश्न है। उन्नत खेती के मतलब ये है कि जो किसान भाई मन पारंपरिक जो खेती करत आत हैं पुराना ज़माना से, ओमे जो वर्तमान के जो अभी समस्या है ओकर हिसाब से, जैसे जल की समस्या, भूमि की समस्या, कम भूमि में हमन ला ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन लेना है फल के, कम पानी में अधिक उत्पादन लेना है और जितना भी हमर जो संसाधन है ओकर अच्छा से हमला उपयोग करना है।
हम्म हम्म जी जी
तो ये सब जो तकनीक है, उच्च तकनीक जेला कहथन हमन, वोला हमन अपन खेती किसानी में शामिल करके जो खेती करथन वोला बोलथे उन्नत खेती।
जी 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 ठीक ठीक ठीक। पहली पहली जमाना के बहुत के चीज मन बेकार घलो जाए, ज़्यादा जगह घलो नष्ट।
हाँ
ठीक। अच्छा, अनार के खेती बर माटी और जलवायु ये कैसे होना चाहिए?
हाँ,
का छत्तीसगढ़ के हमारे जलवायु खर बर सही है?
बहुत ही अच्छा प्रश्न है।
जी
ये कोई भी फसल हो, चाहे फल हो चाहे सब्जी, एकर बा जो महत्वपूर्ण जो घटक अगर बोलन हमन तो होथे मिट्टी और जलवायु।
जी बिल्कुल सही बात।
तो अनार जो पौधा है या फल है ओकर बा उपयुक्त जो मिट्टी की हम बात करन तो एकर बा बलुई दोमट जो मिट्टी होथे, हल्की मिट्टी, वो बहुत ही उपयुक्त मिट्टी है एकर बा।
अच्छा, और कन्हार में घलो लगा सकते हैं का?
कन्हार मिट्टी में ये होथे कि ओमे जो है जल जो मग्न की समस्या जो है थोड़ा ज़्यादा होथे, तो ऐसे भूमि हमला चाहिए जेमे कि जल जो निकास है ओकर जो समस्या ना रहे और जेकर पीएच जो है छः से सात तक रहे, और
अच्छा हम्म हम्म एला जांच करवा के पता लगा सकत है किसान भाई मिट्टी के।
हाँ बिल्कुल, खेती किसानी करे के पहली अगर किसान भाई मन ला अनार के अगर खेती करना है तो सबसे पहले किसान भाई मन अपन मिट्टी के जांच करवा लें कि ओमे कौन कौन से पोषक तत्व उपलब्ध है, का ओमे कमी है, का ज़्यादा है।
हम्म। अच्छा। हम्म।
तो एकर से का है कि आगे के जो खेती है वो आसानी से किसान भाई मन कर सकते हैं।
अच्छा, जलवायु कैसे होना चाहिए?
जलवायु जो है, जो छत्तीसगढ़ की जलवायु है वो बहुत ही उपयुक्त है।
हाँ।
अनार जो है ये शुष्क और अर्ध शुष्क जो जलवायु है एकर बा बहुत ही उपयुक्त फल है।
हम्म। जी जी। अच्छा।
और जैसे हमारे छत्तीसगढ़ के
सर आप एक मिनट बीच में रोका थे, किसान भाई फोन तेल पहले ले लेथन तब बात बढ़ाओ।
बिल्कुल।
हाँ हेलो हेलो हेलो। हाँ संगी बोला जी, कौन बोला था?
मैं खोरबारहा राम सिन्हा बोलत हूँ।
हाँ सिन्हा जी बोला बोला, कौन गांव बोला था आप?
बालोद जिला घुमका से बोलत हूँ।
हाँ आपके बहुत स्वागत है, पूछो का पूछना चाहा था?
घुमका से, बालोद जिला घुमका से।
हाँ बढ़िया, आपके बहुत बहुत स्वागत है, जय जोहार। पूछाओ पूछाओ।
राम राम जी। आपको भी जय जोहार है।
हाँ पूछाओ का पूछना चाहा था?
ये अनार के फल है छोटे छोटे लग के गिर जाते।
जी।
अनार के फल है छोटे छोटे लगते और गिर जाते।
हाँ हाँ ठीक है सर, बतावा बतावा सर कि वो फल कैसे हो गए।
हाँ, ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है और काफ़ी में जो है समस्या किसान भाई मन ह, जूझते हैं समस्या से।
हम्म,
अनार जो है एकर बा बहुत ही मतलब सही समय पे पानी और खाद देना बहुत ज़रूरी है। एकर जो शुरुआती जो फूल लगे के जो समय है ओमे जो अच्छा से सड़ी हुई गोबर की खाद हो गए और आपके नाइट्रोजन हो गए, फास्फोरस, पोटास, ये मतलब बराबर मात्रा में हमला समय समय पे देते रहना है।
जी जी। हम्म।
जैसे प्रति पौधा जो है 600 से 700 ग्राम नाइट्रोजन है एकर और 200 से 250 ग्राम जो है प्रति पौधा फास्फोरस और पोटास के जो एकर मात्रा है बोला हमला देना जरूरी है। अगर फल झड़े की समस्या है तो 15 पीपीएम जी ए थ्री जो हार्मोन होते ओकर छिड़काव किए जा सकते। मतलब कि 15 जो मिलीग्राम है बोला एक लीटर पानी में घोल बना के किसान भाई मन एला छिड़काव करें तो ओकर से जो झड़े की समस्या है ओकर।
अच्छा, कुछ बीमारी कारण घलो झड़थे का फल के केवल के पोषक तत्व के कमी की स्थिति झरथे?
एमे पोषक तत्व के कमी के कारण झड़थे और साथ ही साथ जो प्रकृति या वातावरण के जैसे कभी वातावरण में गर्मी ज़्यादा हो गए तो ओकर कारण भी फल झड़न के सब समस्या एमे आथे।
हम्म। जी। रोग बीमारी नहीं लगे इनके?
रोग बीमारी आथे लेकिन फल झड़न के जो बीमारी है हाँ वोला कायिक विकृति भी बोलते।
जी। जी, ओकर संबंध नहीं ओकर से। जी जी। अच्छा, ये आप बहुत बढ़िया बतावत हो। अब वो कौन से ऐसी प्रजाति है अनार के जेला हमर किसान भाई मन लगा सकत हैं छत्तीसगढ़ में?
छत्तीसगढ़ की मृदा पर जो अनुशंसित किस्म है या कहना चाहिए उपयुक्त किस्म है, ये में है गणेश, भगवा, सुपर भगवा, मृदुला, ये सब जो किस्म है बहुत ही अच्छा किस्म है और एकर उत्पादन भी और गुणवत्ता भी बहुत ही अच्छा है जो कि उपयुक्त है छत्तीसगढ़ में।
जी। हम्म। हाँ। एकर लगाए के विधि का है, कैसे लगावें?
हाँ, अ, अनार के जो लगाए की विधि बहुत ही आसान विधि है। येला कटिंग से जो है व्यवसायिक एकर अगर हम प्रवर्धन बोलन तो एला कटिंग के द्वारा लगाया जा सकते।
जी, माने ज़्यादा एकड़ में बोना है तब।
हाँ, और किसान भाई मन बा सबसे अच्छा तरीका मैं ये बतात हूँ कि अगर बहुत ही अच्छा वैरायटी है बोला अगर अच्छी जगह से किसान भाई कम मात्रा में भी ले आते हैं तो ओकर साथ ही साथ वो एक पौधा से ओमन हज़ार पौधा बना सकते हैं।
हाँ। अच्छा, कैसे?
तो कटिंग जो है पौ-, एक पौधा से जो ओकर कटिंग है, सॉफ्टवुड जो कटिंग बोलते हैं, बोला हमन वो कर लेते हैं एमे से अनार के पंद्रह से तीस सेंटीमीटर के जो कटिंग होते हैं काट के ओमे आईबीए नाम के जो, अ, हार्मोन आथे बाजार में या रूटेक्स नाम के, ओकर घोल, अ, थोड़ा सा बना के ओमे येला जो ओकर कटिंग के जो एक सिरा होथे जेला हमला मिट्टी में लगाना है ओला डुबा के हमला रख देना है।
जी। जी हाँ। अच्छा।
ओकर से का होथे कि जड़ जो है बहुत, अ, जल्दी आथे। तो ऐसे करके किसान भाई मन एकर पौधा तैयार कर सकते हैं। और, अ, एकर जो लगाए के जो समय है, अ,
अच्छा, जैसे बड़े पौधा आए तेन ला बारीक बारीक काट के नान नान करके वो लगा दी तो लग जाही वो।
हाँ, बस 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 वो ये में जब जड़ हमला दिखाई दे तो एकर आसानी से, अ, किसान भाई मन एकर रोपण कर सकते हैं।
बहुत सुंदर बताया। हाँ। हम्म। जी।
और जो रोपण करे बर, अ, किसान भाई मन सबसे पहली तो, अ, जो अभी जो जुलाई से, अ, सितंबर के बीच के जो महीना है ये बहुत ही अच्छा है अनार के रोपण बा।
अच्छा। हम्म।
और अगर पौधा तैयार हो चुके हैं तो किसान भाई मन आसानी से जो गड्ढा तैयार करके साठ बाई साठ बाई साठ सेंटीमीटर के जो गड्ढा है तैयार करके और वो में, अ, दस किलो अच्छा सड़ा हुआ है गोबर की खाद और एक किलो में एसएसपी और पचास ग्राम क्लो-, क्लोरपायरीफास के दवा डा-, मिला के एमे गड्ढा भर दें।
हम्म।
ओकर बाद जो है एकर, अ, पौधा के में रोपण कर दें किसान भाई मन।
अच्छा, ये तो लगा रहे ना हम पौधा ला। अब पौधा के फल ह कतेक दिन में आथे और जब तक के ओकर फल आथे तब तक बीच बीच में कब कब खातू उनको देल पड़ी, पानी कैसे देल पड़ी, तेकर बारे में बता दे।
हाँ। अ, खाद जो है बहुत ही जैसे, अ, मनुष्य ला भी भोजन पानी के आवश्यकता होथे, वैसे, उम, पौधा भी है ओला भी जब तक भोजन नहीं मिले तब तक ओकर न फल की गुणवत्ता में, अ, हमला दिखाई दे अच्छा और ना तो उपज में।
<laughs> बिल्कुल ठीक है। हम्म।
तो एकर बर खाद जो है एकर अनुशंसित जो मात्रा है उसमें खाद देना बहुत ही जरूरी है किसान भाई मन ला।
जी, अभी आप लोग बीच में थोड़ा सा रोका था, किसान भाई की जन फोन दिलेन।
हाँ।
हाँ, हेलो हेलो,
हाँ नमस्कार भैया।
नमस्कार भैया, कौन बोला था जी?
हाँ शीतल भैया, मैं गोविंद मानेश्वर कन्या दमोह जिला बालाघाट से बोलत हूँ जी।
वाह जी गोविंद जी, आपके बहुत बहुत स्वागत बालाघाट से, आपके रायपुर दूरदर्शन बहुत स्वागत करते। पूछा का पूछना चाहता हो?
हाँ मोला जानकारी ये लेना जी भैया जैसे कि अनार की जैसे खेती यदि कोनो किसान करना चाहिए तो एकर पौधा कहाँ से हमला मिलही और कौन समय अच्छा रहते रोपाई के समय जानकारी लेना रही भैया।
हम्म, अब इच्छे बताइस घलो है, उस बता दे सर, दो चीज पूछा थे।
ये बहुत ही अच्छा प्रश्न करे गोविंद जी आप मन ह।
पौधा
अनार के जो पौधा है ओकर जो किस्म में बताएं आप मन ला, भगवा, सुपर भगवा, गणेश, मृदुला, ये सब जो किस्म है बहुत ही उपयुक्त किस्म है। और ये जो है आज के जो समय है इनमें हमारे छत्तीसगढ़ के सभी शासकीय और जो प्राइवेट नर्सरी है यहाँ यह उपलब्ध है और आसानी से किसान भाई मन ले सकते हैं।
कहाँ मिली कहा थे?
और मैं जैसे बताऊं कि एक पौधा से हज़ार पौधा आप खुद घर में अपन तैयार कर सकते हो, अगर आप मतलब बड़ा, अ, जगह में एला लगाना है तो।
लगाए के समय पूछत रही है।
लगाए के समय एला जून से सितंबर जो अभी चलत है ओकर बीच में एला रोपण अगर करते हो बहुत ही उपयुक्त समय है और किसान भाई आप मन बिल्कुल एकर रोपण अभी कर सकते हो।
जी, अब आप बतावत रहे हो कि बाढ़त फूल फलर तक के कब कब खातू देल लगी, कैसे देल लगी तेन ला।
हाँ, जैसे कि मैं बताऊं खाद बहुत ही, अ, ज़रूरी चीज़ है एकर बर।
हम्म,
तो खाद के जो मात्रा है मैं जैसे मैं पहले भी बता चुके हूँ 600 से 700 ग्राम जो है अपन नाइट्रोजन लगते हैं मैं शुरू में, मतलब फरत तक, अ, जो है मैं बतात हूँ 20 किलोग्राम जो अपन अच्छे सड़े हुए गोबर की खाद पहले दे दें, ओकर बाद जो है नाइट्रोजन जो है 600-700 ग्राम बोला देते रहना है, मतलब अलग-अलग ओकर अवस्था में, वो अभी मैं आगे बताऊँ।
वो तो शुरू में डाले। हाँ, और बाद फिर फरत तक बहुत नहीं लगे था। अच्छा। अच्छा। हम्म हम्म
और जैसे 200 से 250 ग्राम जो है फास्फोरस और पोटास की मात्रा है, ये हमन ला प्रति पौधा देना है। अब जैसे उन्नत खेती की हमन बात करत हन तो ये तो हो गया पारंपरिक जो विधि हम मैं जो अभी बताया हूँ, लेकिन अगर किसान भाई उन्नत खेती की अगर बात करें तो उन्नत खेती में आती है आजकल की फर्टिगेशन, मतलब जो सिंचाई के जल है ओकर साथ ही साथ में अगर हमन घुलनशील खाद ला अगर हमन पौधा ल देत हन तो ओकर से का होथे कि, अ, और अधिक उपज होते, मतलब टपक सिंचाई के माध्यम से अगर हमन खाद देथन तो ये जो, अ, खाद और पानी है जहाँ पौधा ला जरूरत है वहीं सीधा जाथे एमे।
हम्म जी।
तो एमे, अ, जो फूल आए के जो अवस्था है, फूल आए के पहली एमे बारह इकसठ जीरो नाम के जो जल में घुलनशील खाद है ओकर हमला 3 किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से एला हमन एक दिन के अंतराल में एक महीना तक देना है।
हम्म हम्म बारह इकसठ।
बारह इकसठ जीरो एमे नाइट्रोजन होते, फास्फोरस होते, पोटास नहीं होए, काबर कि शुरू के जो अवस्था होते ओमे हमला नाइट्रोजन चाहिए काबर की वृद्धि बर।
जी। जी। जी।
और दूसरा अब आते फल, फल लगे के समय, फल लगे के जो समय है ओमे उन्नीस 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 जो ग्रेड है जल में घुलनशील खाद के ओकर हमला 3, अ, किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से एला हमन ला देना है पौधा ला, और एक एक दिन के अंतराल में ला एक महीना तक हमला देना है। ओकर बाद जब पूरा फल आ गए पौधा में, अब हमला ओकर गुणवत्ता ला बढ़ाना है, उपज ला और बढ़ाना है, तो ओकर बाद जो है जीरो बावन चौंतीस येला हमला, अ, ढाई किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से किसान भाई मन दें एला और एला एक एक दिन के अंतराल में अपन एला देना है लास्ट तक।
अच्छा, आप जोन दवाई बताए, ये बताए खातू बताए हो, ये लग किसान भाई मन पानी के माध्यम से दी कहा था, तो घोर ही कैसे, जैसे टंकी बनाए तो कतेकन पानी मोल घोरे लगी दे मन ला?
खाद। अगर किसान भाई मन के पास अगर टपक सिंचाई पद्धति है या सिस्टम है तो ओकर बाद ये बहुत ही आसान है।
जी जी।
काबर कि टपक सिंचाई पद्धति में जो होते हैं, एक तो फर्टिलाइजर टैंक होते, खाद के जो टैंक होते, ओमे हमन ये जो घुलनशील खाद है एला हमन घोल के सीधा जो हमार सिंचाई के जो पानी जाथे जे पाइप से, वही पाइप से ये हमन के जो खाद हमन घोल करे हैं वो भी सीधा पौधा के जड़ क्षेत्र में जाते, ताकि पौधा जो है आसानी से एकर अवशोषण करके और एमे अच्छा एकर गुणवत्ता और उपज में वृद्धि होते हैं।
हम्म। जी। जी। जी जी। अब एक बात तो पक्का है कि जहाँ जहाँ को अनाज पानी लगाबे तो खरपतवार बाढ़बे करथे, निंदाई उंदाई तेहू में कुछ खरपतवार बाढ़थे का, एकर निंदाई गुड़ाई करना जरूरी का, कैसे करें, एकर सही विधि का है?
हाँ, ये बहुत ही अच्छा प्रश्न करे हो आप मन ह।
जी।
खरपतवार जो है खेती किसानी के बहुत मुख्य समस्या है।
जी, एक मिनट रुक ले सन, किसान भाई फोन तेल पहले लेन। हाँ, हेलो।
हेलो।
हेलो, कौन बोला था संगी?
कापसी से मैं बालोद जिला।
हाँ, आपके आवाज़ थोड़ा साफ नहीं आवत है।
पटेल।
अच्छा पटेल जी।
कापसी बालोद जिला।
हाँ जी पटेल जी, आपके स्वागत है, जय जोहार।
आप
पूछो, क्या पूछना चाहता था?
जय जोहार, जय जोहार। तो अनार में लगे ओकर शाखा है बहुत आस है आजू बाजू और पेड़ सीधा के उनमें फल आथे ना कीड़ा लग जाथे और झड़ जाथे।
हाँ सर,
तो कैसे करें बनी आप उपचार बताइए भी।
बिल्कुल साहब बैठे हैं हमारे वैज्ञानिक जी बताते हैं आप ला, सुना।
हाँ, ये बहुत अच्छा प्रश्न है आपके। अनार जो होथे ये है बहुत ही एकर जो वृद्धि होथे, शाखाएं एमे बहुत निकलथे, तो एकर बा किसान भाई मन ला समय समय पे एमे ट्रेनिंग प्रूनिंग या सधाई या कटाई छटाई जो बोलते हैं वो करना बहुत ज़रूरी है। किसान भाई मन ला पौधा जब, अ, तैयार हो गए उनकर एक साल के हो गए, तो उनमें से एक शाखा जो है साठ से सत्तर सेंटीमीटर जो हाइट है ऊंचाई तक, उनमें एक भी शाखा नहीं रखना है और ओला चारों दिशाओं में चार शाखा बढ़े बर हमला छोड़ना है।
अच्छा।
और ये एमे दो तरह के जो होथे शाखा हमन ये करथन, एक तो होथे ए-, एकल तना मतलब सिंगल स्टेम और दूसरा होथे मल्टी स्टेम। सिंगल तना में जैसे मैं बताया हूँ अभी, एक ही तना आपके साठ सेंटीमीटर तक एक भी शाखा नहीं रही, ओकर बाद हमन बढ़ेल देबो। और दूसरा जो एकर विधि है मल्टी स्टेम या बहुतना विधि, एमे हमन जमीन से ही जो तीन से पाँच शाखा जो निकलथे वो मन ला हमन बढ़ेल देबो एमे, ठीक है। तो ऐसे करके और आइट साइड में ओकर बाद जो शाखा आ जाथे बोला हमला समय समय पे कटाई छटाई करते रहना है। काबर कि जो ज़्यादा शाखा अगर हमन, अ, पौधा में रहेल देबो तो ओकर से का होही कि जो पौधा है ओमे जो फल आही वो छोटे छोटे आही ओकर आकार है। हाँ हाँ जितना शाखा उतना भोजन खाने वाला इस तरह से है।
शाखा मन सब खा दी खातू माटी ला। जी जी।
तो जो भोजन के वितरण है वो सभी शाखा में हो जाही। तो हमला अगर गुणवत्ता युक्त फल चाहिए तो शाखा कम रखना है हमला, ओकर बाद कटाई छटाई जरूरी है।
जी। अच्छा फल में कीड़ा लगत है गिरत है इसे कहत रही नहीं।
हम्म, कीड़ा तो इमे ऐसे है कि बहुत आम बात है जो कीड़ा लगथे तो एकर बा जो सावधानी है वो किसान भाई मन ला देखे ल पड़ही कि फूल लगे के जो अवस्था है, फूल लगे के बाद किसान भाई मन ला का करना है कि डेल्टा मेथ्रिन या तो कार्बोनिल नाम के दवा, दवा है वो दो से तीन एम एल एक स्प्रेयर के हिसाब से घोल बना के किसान भाई मन ला छिड़काव करना है और पंद्रह पंद्रह दिन के अंतराल में छिड़काव ला करना है।
हम्म।
एकर से ये समस्या के जो है फल बेधा के में लगथे और ये समस्या जो होथे जब किस, कीड़ा जो है अंदर घुस के पूरा जो बीज मन ला जो है अनार के जो अंदर बीज होते पूरा खा देते, इस तरह से पूरा फल ला नुकसान कर देते। किसान भाई मन ये युक्ति ला अपना के एकर से बच सकते हैं।
बहुत सुंदर बताया आप। अब खरपतवार के बारे में बतावत रहे हो आप कैसे ढंग से निकाले जाए, कब कब बाढ़ सकत है।
जैसे कि मैं बताया खरपतवार जो है खेती किसानी एक बहुत ही बड़े समस्या है और हर फसल में खरपतवार जो है वो हमार मुख्य फसल के जो पोषक तत्व है, पानी है, एला अवशोषण करके बोला हमार जो लागत है ओला बढ़ा देते, हमार उपज ला कम कर देते।
जी।
ऐसी तरह के बहुत सारी जो समस्या उत्पन्न हो जाते।
हम्म।
तो खरपतवार ला हमला दूर करना जरूरी है। तो खरपतवार के नियंत्रण बा सबसे अच्छा उपाय जो है वो है मल्चिंग। अगर हमला दवाई के कम से कम हमार उपयोग करना है फसल में तो मल्चिंग कर दिया जाए।
अच्छा।
मल्चिंग में भी दो प्रकार के होते हैं। किसान भाई मन अगर अ, कम खर्चा में मल्चिंग करना चाहते हैं तो उनमें अपन खेत में जो पैरा हो गए या पुराना फसल जो अपन ओकर अवशेष जो बाकी है ओला पौधे के चारों तरफ 10 सेंटीमीटर के मोटाई में फैला दें और ओकर बाद ओमे सिंचाई जो भी करत हैं ओला करें तो ओकर से का है कि वो खरपतवार ला वो बढ़ेल नहीं दे जो हमन पलवार बिछाएं।
अच्छा। अच्छा।
दूसरा आगे एमे प्लास्टिक मल्चिंग आजकल बाजार में बहुत आसानी से उपलब्ध है जो कि बहुत लंबा समय तक चलते और एमे दीमक की समस्या भी नहीं आए, सबसे बड़ी बात।
हम्म।
तो किसान भाई मन ह प्लास्टिक मल्चिंग के भी उपयोग करके खरपतवार से नियंत्रण पा सकत हैं और समय समय पे खरपतवार ला अ, साफ करना बहुत ज़रूरी है किसान भाई मन ला। और अगर दवाई के तरफ जो हमन जात हन हम्म, हाँ तो ओकर बाद दवाई में राउंड अप नाम की जो दवा है ओकर छिड़काव समय समय पे किसान भाई मन ला करना आवश्यक है।
मान लो को हो ही गए नहीं करीन कोनो मल्चिंग तब। जी एक किसान भाई फोन ले। हाँ हाँ हेलो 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 अभी ओखर आवाज़ हमर तक नहीं पहुंच पावत है, हम अपन बात ला आगू बढ़ावत हन।
हाँ।
तो ये अनार में कुछ कीट रोग और लगथे का, कौन अवस्था में लगथे, अगर लग जाए तो कैसे करें किसान भाई?
अ, अनार में मुख्य रूप से दो प्रकार के कीट लगते।
हम्म।
पहला तो है अनार बटरफ्लाई, अनार तितली जेला बोलते हैं।
हम्म।
ये बहुत ही मुख्य कीट है अनार के जो फल में जो लगथे और करीबन 60 से 80% तक यह उपज ला नुकसान पहुंचाथे।
हम्म। अच्छा, अतिक नुकसान पहुंचा देते।
बहुत ही नुकसानदायक कीट है।
जी।
तो ये जो कीट है ये कर जो ये जैसे फल आगे या, अ, फूल, फूल सबसे पहले फूल और तना और फल, तीनों के ऊपर ये अंडा देथे और एकर से जो कैटरपिलर या लार्वा हो- निकलथे वो ह फल के अंदर घुस के जो अंदर के जो अ, अनार के जो बीज है या अ, है ना एरिल है वोला पूरा खा देथे।
ये कब लगथे? अच्छा। हम्म। वही वही अवस्था में लगथे। अच्छा। हाँ, हाँ। जी जी।
एकर कारण से पूरा फल जो है नुकसान हो जाथे।
जी जी।
तो एकर जो अ, कहना चाहिए रोकथाम बा जो अभी मैं दवा बताया जैसे अ, डा- डेल्टा मेथ्रिन हो गए या कार्बोलिन नाम के जो दवा है वोकर दो से तीन एम एल प्रति स्प्रेयर के दर से ये छिड़काव करें किसान भाई मन।
हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म।
और या तो फिर साइनोसेड नाम की जो दवा है वोला भी पाँच ग्राम प्रति स्प्रेयर के हिसाब से मैं घोल बना के छिड़काव कर सकते हैं किसान भाई मन।
हम्म हम्म। जी जी। अच्छा, मान लो जैसे कि गुड़ाई घलो बीच बीच में करेल पड़ही का, ओखर से का लाभ है बीच में कि इसने एक बार लगा के छोड़ दी तो वो चल जाई?
हाँ। जैसे अ, आजू बाजू जो मतलब पौधा के आसपास जो होते हैं ये में का होते कि जो भूमि जो होता है नमी एमे बना रहना जरूरी है। तो ओकर कारण से का है कि जो अनार के उपज है गुणवत्ता है ओमे वृद्धि होथे और साथ ही साथ अ, एमे जो खरपतवार आथे बीच बीच में तो ओकर से भी हमला नुकसान होथे।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
तो बीच बीच में हमला का है कि पेड़ के चारों तरफ हमला गुड़ाई करना बहुत ज़रूरी है ताकि एमे नमी अंदर तक जो है जा सके।
जी। जी, हमार सब बात तो हो गई। एक बात वो बात ये है कि शुरू से लेके आखिरी तक अलग अलग जगह के हिसाब से पानी कतेक देल पड़ जाही के बार। पहले किसान भाई फोन ले लेते बाद। हाँ, हेलो हेलो हेलो।
हेलो।
हाँ संगी, कौन बोला था जी?
हाँ, मैं अर्जुन साहू बोलत भैया, मगरलोड से।
अर्जुन साहू जी, आपके बहुत बहुत स्वागत है, जय जोहार।
जय जोहार भैया।
पूछा पूछा।
वो नान नान वो लगे है अनार के फल हा, वो छेदा हो जाथे भाई, कीड़ा दिखे न कहीं, वो काय होही वो हा।
हाँ, कीड़ा नहीं दिखे लेकिन छेदा हो जाते कहा था अनार में सर, ये बताते सर, सुनाओ।
हम्म, तो मैं अ, साहू जी मैं अभी एकरे बारे में बताया हूँ कुछ देर पहले कि एमे अनार बटरफ्लाई या अनार तितली जो कीड़ा है ये लग जाथे एमे, वोकर जो लार्वा जो है फल के अंदर घुस जाथे, शुरुआत में ही वो हर अंदर घुस जाथे और वो पूरा कीड़ा लग जाथे ओमे।
अब्बड़ फरे फरे ला।
तो ये कारण से आप मतलब बाहर दिखाई नहीं दे, लेकिन वो कीड़ा जो है बहुत ही सूक्ष्म होथे और अंदर जाके पूरा अनार ला जो है ख़त्म कर देथे अंदर।
तो दवाई का देना चाहिए बताए।
दवाई एकर बर जैसे मैं बताया डेल्टा मेथ्रिन है या कार्बोनिल नाम के जो दवा है, दो से तीन एम एल जो है, अ, एला आप मन स्प्रेयर में स्प्रे करो, या साइनोसेड नाम के भी दवा है जैसे पाँच ग्राम यहूला आप मन एक स्प्रेयर में घोल बना के घोल दे छिड़काव कर सकते।
तो साहू सर आज बहुत बढ़िया जानकारी हमारे किसान भाई दे हवा, आपके जानकारी के मन जरूर फायदा उठाही। आप लोग बहुत बहुत धन्यवाद। जय जोहार।
धन्यवाद।
तो संगी हो, अनार एक ऐसे चीज़ है जो कच्चा पाके में घलो बेचाते और सुखो के भी घलो ओखर बीजा ल बेचते और हमेशा खाए जाने वाला पौष्टिक आहार है। तो संगी हो, आज के बताए की विधि से अनार के फल लगावा और खूब कमावा। अवैया दरी पर फिर एक नवा जानकारी लेके आपके सेवा में हाजिर होबो। तलघस जम्मो संगवारी मन ला जय जोहार।